नहीं क्या है है क्या ये इंस्ट्राग्रम की रील है ये टीवी सीरियल है आई हाई ये के देख लिया मम्मी मेरा ब्लैक चश्मा किदर है ये वीडियो देखने के बाद तो मुझे ब्राइफलू हो गया तो गाइस आज पाइनली पता चली गया कि आईफलू आई कॉंटेक्स से नहीं इस वीडियो के कॉंटेक्स से हो रहा है क्या तुम लोगोंने बचपन में कलस टीवी पर आने वाली नागिन सीरियल देखी है नहीं तो मैंने तो नहीं देखी भाई सुन तुने देखी है क्या नहीं भाई मैंने भी नहीं देखी अरे मैं बचपन की बात कर रहा हूँ तुम दोनों तो अभी एक साल पहले पैदा हुए तुम दोनों कहां से देखोगे जाके अपनी अम्मी से पूछो उन्होंने देखी होगी नहीं बेटा मैंने भी नहीं देखी छोड़ो चलो हम पॉइंट पे आते हैं मैंने नागिन सीरिल का सीजन 1 और सीजन 2 पूरा देखा है अच्छा बेटा तो इससे हमें क्या फाइदा होगा कुछ नहीं नागिन के पहले सीजन में एक विलन होता है जो इच्छा धारी नाग नागिन को मार डालता है यह है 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 पट्टे से हट्शोर पट्टे से हट्शोर तो इनका बदला लेने आती है इनकी बेटी छोटी इच्छा धारी नागिन ही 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 मैं लोंगी इंत काम टिचकाओ और बस सीजन 1 खतम हो जाता है और फिर सुरू होता है सीजन 2, सीजन 2 में पता चलता है कि सीजन 1 के विलन अभी मरें नहीं जिन्दा है और विलन इच्छहधारी नागाईन को मार डालताँ है यह है तुने इंतकाम ले लिया अब मेरी बार यह ठिच के हाँ लेकिन यहाँ पे आता है कहानी में ट्विस्ट इच्छाधारी नागिन की एक बेटी है जो उसकी मा की मौत का इंतकाम लेगी तुने मेरी मा को केसे मारा अभी मैं तुझे दिखाती हूँ यह दिलो का शूटर है मेरे स्कूटर दिलो का शूटर तो बस इससे ज्यादा मैं इन चीजों को नहीं देख सकता अगर तुम्हें यह वीडियो पसंद आए तो एक वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सस्क्राइब कर लो और चाते चाते मैं बस इतना ही कहूँगा तो गैट सावधान रहे सतर क्राइब मिलते हैं आप से अगली वीडियो में